आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कम सामान में बहुत ही जल्दी बन जाने वाली टेस्टी सा नाश्ता। यदि आपको कुछ चटपटा खाने का मन करे या छोटी मोटी भूख लगी हो तो आप इस नाश्ते को बना सकते हैं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखा है। इसमें हम डालेंगे दो छोटा चम्मच तेल। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा और दो हरी मिर्च। इसे मैंने बारीक कट कर लिया है। अब इसे डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। तो मिर्च थोड़ा सा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक बड़ा चम्मच इसमें हम सफ़ेद तिल डालेंगे और इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे दो कप पानी और साथ में बारीक कटी हुई हरा धनिया डालेंगे और एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। तो नमक यहाँ पर आप अपने टेस्ट को अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। एक बार इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। तो पानी में एक उबाल आ गया है, इससे ज़्यादा नहीं उबालेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन। और यहाँ पर मैंने दो आलू को ग्रेट कर लिया है। उसके बाद इसे मैंने अच्छे से वॉश करके इसका पानी निकाल लिया है। अब ये सारे लच्छों को मैं इसमें डाल दूँगी और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक कप सूजी। तो ये बारीक वाली सूजी है। अगर आप मोटा वाला सूजी ले रहे हैं तो आप उसे एक बार मिक्सर में चला लीजिए, उसके बाद इसमें डालिए। अब इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए डो फॉर्म में आने तक पका लेंगे। तो इसे हम इस तरह से कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ ना रहे। और यहाँ पर हम दो कप पानी लिए थे तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप सूजी लिया है। आप घर के कोई भी कप या कटोरी से माप सकते हैं। जिस कप से आपको पानी लेना है, उसी कप के माप से आपको सूजी भी लेना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये अच्छे से डो फॉर्म में आ गया है, ये कढ़ाई को भी छोड़ने लगा है। तो इस स्टेज पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा प्लेट ले लिया है, इसे मैंने उल्टा कर लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल के इसे हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब जो हम डो बना के रखे थे, इसके ऊपर हम डाल देंगे। अब इसके ऊपर हम इसे अच्छे से फैला देंगे। अब ये हल्का हल्का गर्म है। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसे हम अच्छे से सेट कर लेंगे। इस तरह से ये आसानी से हो जाती है। तो इसे मैंने इस तरह से अच्छे से सेट कर लिया है। अब इसका हम पीसेस करेंगे। तो इस तरह से एक नाइफ़ लेंगे और इसे हम अपने मनपसंद शेप में कट कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे स्क्वायर में भी कट कर सकते हैं या ट्रायंगल शेप में भी कट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी एक बार ऑल पे प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो सारे पीसेस को मैंने कट कर लिया है, अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इस तरह से एक एक पीस डालेंगे और एक बार में जितना आएगा उतना इसमें हम पीस डाल देंगे और इसे हम फ्राई करेंगे। तो स्टार्टिंग में इसमें चम्मच नहीं लगाना है। जब ये एक साइड से हल्का सा फ्राई हो जाएगा तब इसका हम दूसरा साइड चेंज कर देंगे और इसे इसी तरह से अलट पलट करते हुए अच्छे कलर आने तक फ्राई कर लेंगे।
और इसे हमें तेज़ आंच पे ही फ्राई करना है। ज़्यादा इसे धीमे आंच पर फ्राई करेंगे तो ये तेल ऑब्जर्व कर लेगा। तो इस बात को आपको खास ध्यान देना है। इसे तेज़ आंच पर ही अलट पलट करते हुए अच्छे से फ्राई कर लीजिए। और यहाँ पर देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। इसे फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और आप देख सकते हैं, देखें कितनी टेम्पटिंग लग रही है ना, और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए इसी तरह से बाकी का भी फ्राई करके हम तैयार कर लेंगे। तो जब भी आपको कुछ अलग और चटपटा खाने को मन करे तो आप इस नाश्ते को बना सकते हैं, ये आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती हैं और बहुत ही टेस्टी बनती हैं। और यहाँ पर देखिए ये भी अच्छे से फ्राई हो गया है, अब इसे भी हम निकाल लेंगे। और ये लीजिए झटपट बनने वाली बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार है। इस नाश्ते को अपने मनपसंद चटनी या केचप के साथ सर्व कीजिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। आप देख सकते हैं, देख के कितनी क्रिस्पी लग रही है ना, बाहर से एकदम क्रिस्प है और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। तो इस नाश्ते को मेरे तरीके से एक बार ज़रूर बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और अपना फीडबैक देना ना भूलें।